बहुत दिन से हम बात कर रहे थे अपने Daily Marker Review में कि एक डीप आएगा और उस डीप में एक Retracement के बाद हम एक अच्छी अपॉर्चुनिटी देख के अच्छे स्टॉक्स बाइंग करने की कोशिश करेंगे और आज हमको Market में वो डीप देखने के लिए मिला। नमस्कार, मैं जीत सिंह स्वागत करता हूं आपके चैनल Thakur Capital में। हम देख रहे हैं Daily Marker Review. कैसा रहा निफ्टी और बैंक निफ्टी का परफॉर्मेंस आज के दिन और क्या हो सकता है मंडे के दिन, हम समझने की कोशिश करेंगे Technical चार्ट की हेल्प से। अगर देखा जाए हम लोग ये देख सकते हैं कि निफ्टी ने अपने प्रीवियस, प्रीवियस हायर लो को ब्रेक किया है। यहाँ पर हम लोग ये देख सकते हैं जो प्रीवियस हायर लो था उसे ब्रेक किया और उसके बाद एक लो बनाने के बाद उसे सस्टेन करता हुआ हमको दिखा है निफ्टी। यहाँ पर हम लोग ये चेक कर सकते हैं, ये जो लेवल था जो हम लोगों ने मार्क किया था पहले एक दिन एज अ अपने Daily Marker Review के वीडियो में कि इस लेवल को हम लोग ने एक मार्क किया था कि इस लेवल पे हम लोग जब भी बाइंग अपॉर्चुनिटी आए हम लोग बाई करने की कोशिश करेंगे। और आज हम लोग देखें तो यहाँ पे हमको एक बाइंग अपॉर्चुनिटी मिली है। हमने यहाँ पे भी एक लेवल मार्क किया था कि अगर 16,100 या 16,300 के नज़दीक में अगर दिखे हमको निफ्टी तो हम लोग बाइंग कर, करने की कोशिश करेंगे अच्छे स्टॉक्स में। वो अच्छे स्टॉक्स थे Bajaj finance, Reliance industry, ICICI bank, Asian paint. तो हम लोग ये देख सकते हैं यहाँ पे एक सस्टेन करता हुआ हमको दिख रहा है अभी निफ्टी। अगर निफ्टी इस लेवल को सस्टेन करता है तो हम लोग यहाँ पे बाइंग करने की कोशिश करेंगे, नहीं तो हम लोग और एक डीप का इंतजार कर सकते हैं। यहाँ पे अगर हम लोग देखें डेली चार्ट्स पे तो ये देख सकते हैं आज एक गैप डाउन ओपनिंग रही है, 118 पॉइंट माइनस है अभी तक निफ्टी। यहाँ पे देखें तो एक हाई पे प्रॉफिट बुकिंग हमको देखने मिली थी 18 तारीख को, और आज देखें 20 तारीख को एक दिन के बाद तो एक हमको डीप देख, डीप देखने के लिए मिला और एक गैप डाउन ओपनिंग रही। और आज की जो क्लोजिंग थी वो है 16,450 और जो ओपनिंग थी कल की, मतलब आप देख सकते हैं कि वेडनेसडे की जो क्लोजिंग थी वो थी 16,568। तो ये देख सकते हैं कि 568 से 450 तो तकरीबन 118 पॉइंट माइनस है। और यहाँ से अगर देखें तो एक हायर लो स्टैब्लिश करता हुआ हमको दिख रहा है डेली चार्ट्स पे। अगर हम लोग Retracement की बात करें, एक Retracement हम लोग मार्क करें कि ये लेवल से लेके अभी जो करंट लेवल है वहाँ तक Retracement कितना लिया है, तो हमको एक अच्छा आइडिया आने आएगा कि मतलब एक्चुअली हुआ कितना है Retracement. तो ये हम लोग देख सकते हैं जो Retracement है वो 0.768% का परफेक्ट Retracement हमको देखने के लिए मिल रहा है, यहाँ हम लोग देख सकते हैं। और ये लेवल पे अगर सस्टेन करता है निफ्टी और यहाँ से वापस अप ट्रेंडिंग हो जाता है तो हमको नया पोजीशन बनाने में एक कॉन्फिडेंस आता हुआ दिखेगा। अब बात करें हम लोग वीकली चार्ट्स पे कि कैसे वीकली चार्ट्स पे कैसे लग रहे हैं। वीकली चार्ट्स पे ये देख सकते हैं इस वीक में तक 78 पॉइंट माइनस रहा four eight percent minus रहा, पॉइंट फोर एट परसेंट। तो ये देख सकते हैं हम लोग वीकली, अगर मंथली चार्ट पे देखें कि इस मंथ में अभी तक क्या है, तो इस मंथ में बहुत ही माइनर सा, मतलब seven eighty seven, six seven, six eighty seven point अभी भी प्लस है निफ्टी। अब बैंक निफ्टी की बात करते हैं। बैंक निफ्टी देखें तो बैंक निफ्टी में एक गैप डाउन रहा और bank Nifty compare to Nifty ज़्यादा पिटी है। अगर बात करें हम लोग निफ्टी की, तो निफ्टी का जो आज का है वो सिर्फ 118 पॉइंट माइनस है, मतलब 0.71 परसेंट। और बात करें हम लोग बैंक निफ्टी की, तो बैंक निफ्टी डेढ़ परसेंट तक माइनस है, मतलब कंपेयर करें निफ्टी के साथ तो बैंक निफ्टी डबल माइनस है, मतलब 520 पॉइंट माइनस है। एज अ परसेंटेज वाइज देखें तो 1.46 परसेंट माइनस है। अब बात करें, हम लोगों ने पहले भी देखा था कि बैंक निफ्टी ने प्रीवियस हाई को ब्रेक नहीं किया था, फिर एक लो को ब्रेक किया और फिर एक नया लो आज बनाता हुआ हमको दिखा है बैंक निफ्टी। अगर वीकली चार्ट से बात करें तो हम लोग पहले भी देख रहे थे कि एक Retracement आना चाहिए, एक हेल्दी Retracement जहाँ पे हम लोग अपनी पोजीशन ऐड कर सकें। यहाँ पे देखें तो हम लोग एक Retracement देखने मिल रहा है और एक देख सकते हैं अच्छी तरीके से 0.786 परसेंट का अच्छी तरीके से एक Retracement लेता हुआ हमको दिखा है आज बैंक निफ्टी। तो इस लेवल पे हम लोग पोजीशन ऐड करने की कोशिश कर सकते हैं, जो भी अपने अच्छे स्टॉक्स हैं यहाँ पे हम लोग ऐड कर सकते हैं। हम लोगों ने प्रीवियसली रेकमेंड किया था ब्रिटानिया, एशियन पेंट, और उनका जो परफॉर्मेंस है काफ़ी बेहतर रहा। आज ब्रिटानिया देख सकते हैं कि पाँच परसेंट प्लस था। उसी तरीके से बात करें हम लोग वीकली चार्ट्स पे किस तरीके के दिख रहे हैं, तो वीकली चार्ट्स पे ये देख सकते हैं कि इस वीक में, इस वीक में एक बेरिश कैंडल प्रिंट होता हुआ हमको दिखा है, मतलब तीन पॉइंट तीन परसेंट माइनस रहा है ये वीक। अगर हम लोग कंपेयर करें बैंक निफ्टी के साथ निफ्टी को इस वीक का, तो निफ्टी सिर्फ 0.48 परसेंट माइनस रहा, वहीं बैंक निफ्टी तीन तीन परसेंट माइनस रहा। तो मतलब बैंक निफ्टी में ज़्यादा वीकनेस हमको देखने मिल रही है। और यहाँ पे देखें तो बहुत कोई सपोर्ट जोन ब्रेक नहीं किया है बैंक निफ्टी ने, तो यहाँ से वापस अप ट्रेंडिंग मूव हो जाए इसके चांसेस बहुत ही ज़्यादा है। और ऐसा लगता है कि यहाँ से निफ्टी बैंक निफ्टी दोनों वापस अप साइड में मूव करेंगे। पर ये देखना है कि ये लेवल को सस्टेन करते हैं कि नहीं। ईएमएस पे देखें तो 50 EMA के नीचे ट्रेड कर रहा है अभी डेली आर्ली कैंडल्स पे। बात करें हम लोग डेली चार्ट्स पे, तो डेली चार्ट्स पे फाइव EMA के ऊपर नीचे ट्रेड कर रहा है और थर्टीन EMA का सपोर्ट लेता हुआ हमको दिख रहा है निफ्टी, फाइव EMA के ऊपर ट्रेड कर रहा है वीकली चार्ट्स में। यहाँ पे बात करें हम लोग बैंक निफ्टी की, तो बैंक निफ्टी ये देख सकते हैं टू हंड्रेड EMA और फिफ्टी, फिफ्टी EMA के नीचे ट्रेड कर रहा है आर्ली कैंडल्स पे। बात करें डेली चार्ट्स में, तो डेली चार्ट्स में फाइव EMA, फाइव EMA के नीचे ट्रेड कर रहा है, थर्टीन EMA के नीचे, ट्वेंटी EMA के नीचे और फिफ्टी EMA के भी नीचे ट्रेड कर रहा है बैंक निफ्टी। ये एक नेगेटिव सेंटीमेंट है। बात करें वीकली चार्ट्स पे, तो वीकली चार्ट्स पे हम लोग देख सकते हैं कि फाइव EMA के नीचे ट्रेड कर रहा है, थर्टीन EMA के नीचे ट्रेड कर रहा है।
मंथली चार्ट पे फाइव एम ए के अभी भी ऊपर ट्रेड कर रहा है बैंक निफ्टी। तो हम लोग ओवरऑल अगर हम लोग अपनी एक व्यू बनाने की कोशिश करें तो निफ्टी बैंक निफ्टी दोनों अभी पॉजिटिव साइड है। थोड़ा सा Retracement अगर और आए तो हमको पोजीशंस अपनी ऐड करनी चाहिए धीरे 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 धीरे, ज़्यादा हमको एग्रेसिवली कुछ बाइंग नहीं करना चाहिए इस लेवल्स पे। हाँ, मगर यहाँ से निफ्टी बैंक निफ्टी जो उनका बड़ा टाइम फ्रेम है मंथली और वीकली वो अपसाइड में ही दिखा रहे हैं और यहाँ से ऐसा लगता है कि मार्केट जल्दी वापस अप मूवमेंट में ट्रेड करेगा। बात करते हैं हम लोग एनएससी की साइड में क्या रहा, देखिए तो 118 पॉइंट माइनस रहा निफ्टी। बात करें तो आठ कंपनियां प्लस रही, 42 कंपनीज माइनस रही। बढ़ने वाले शेयर्स में Hindustan Unilever, Britannia, Asian Paint, Nestle India, Bajaj Finance रहे। गिरने वाले शेयर्स में ये देख सकते हैं कि सबसे ज़्यादा टाटा स्टील गिरा है। हम लोगों ने टाटा स्टील में आज कुछ पोजीशंस अपनी ऐड की हैं। फिर J S W steel, Hindalco, UPL और टाटा मोटर्स रहे। मोस्ट एक्टिव शेयर्स अगर देखें तो Tata steel most active shares में रहा। कार ट्रेड का आज आईपीओ आया था जो नीचे नेगेटिव जिसने रिटर्न दिया है आज, तो कार ट्रेड में सबसे ज़्यादा वॉल्यूम रहा। हिंदुस्तान यूनिलीवर, बजाज फाइनेंस और माइंड ट्री में सबसे ज़्यादा ट्रेड हुआ। क्वांटिटी ट्रेड कहें तो Idea, Yes Bank, SAIL, Zomato और आईडीएफसी फर्स्ट बैंक में सबसे ज़्यादा क्वांटिटी ट्रेड हुई है। अगर हम आपको थोड़ा सा भी stock market के बारे में अपडेट कर पा रहे हैं, कुछ बता पा रहे हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें अपने दोस्त और रिलेटिव के साथ भी इसको शेयर करें कि वो भी stock market के मूवमेंट को बेहतर तरीके से समझ सकें। नमस्कार, धन्यवाद।